Hello everyone, good evening. मैं काजल शर्मा आप सबका teaching pariksha पर स्वागत करती हूँ। I hope आप सब लोग बहुत बढ़िया होंगे, ठीक होंगे, अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और आप लोगों की तैयारी बहुत ही बढ़िया चल रही होगी। चलिए जल्दी से सब बच्चे क्लास को ज्वाइन करेंगे। टॉपिक हमारा आज का है क्लासिफिकेशन ऑफ कंप्यूटर। तो हम लोगों ने कल से जो है basic series, basic to advance series start की है। जैसे कि आप लोगों ने कहा था मैम हमें स्टार्टिंग से करवाइए, तो आज हमारी सेकंड क्लास है क्लासिफिकेशन ऑफ कंप्यूटर। तो जल्दी से सब बच्चे क्लास को ज्वाइन कर लेंगे सो that हम हमारा टॉपिक जो है स्टार्ट करें। Good evening, good evening, please confirm करिए वॉइस वीडियो परफेक्ट है। चलिए बहुत ही बढ़िया। तो क्लासिफिकेशन ऑफ कंप्यूटर जो है सेकंड टॉपिक है हमारा। Like simply we can say कि अगर हिस्ट्री की बात करें, हिस्ट्री में से ही जो है ये second portion, second topic, सब टॉपिक आता है, ठीक है, सेकंड सब टॉपिक आता है क्लासिफिकेशन ऑफ कंप्यूटर। मतलब हमने देखा कि फिफ्थ जनरेशन तक हमारा कंप्यूटर बिल्कुल बन के रेडी हो गया था, हम यूज कर रहे थे। अब हमें देखना है कि कंप्यूटर को कैसे कैसे क्लासिफाइड किया गया, कैसे कैसे डिवाइड किया गया। गुड इवनिंग, गुड इवनिंग, जल्दी से सब बच्चे क्लास को ज्वाइन कर लेंगे एक बार। चलिए जी बहुत बढ़िया, हम एक दो मिनट वेट कर लेते हैं, बाकी बच्चे भी क्लास को ज्वाइन कर लें, फिर हम स्टार्ट करते हैं हमारी आज का टॉपिक, ठीक है। तो याद रखना है, देखना है कि सबसे पहले हमने हिस्ट्री पढ़ा, अब हमारा टॉपिक क्या है, क्लासिफिकेशन। अब देखिए अगर सिंपली आपको पूछा जाए कि क्लासिफिकेशन का मतलब क्या होता है, हाँ जी, तो क्या आप लोग बता सकते हैं कि क्लासिफिकेशन का मतलब क्या होता है? विनोद, आस्था, भारती, वंदना, हाँ जी, क्लासिफिकेशन का मतलब क्या होता है? एनीवन? क्लासिफिकेशन का मतलब होता है डिवाइड कर देना, ठीक है। क्लासिफिकेशन का मतलब क्या होता है? डिवाइड कर देना। कि हमने देखा कि फिफ्थ जनरेशन में हमारे पास कंप्यूटर बन के रेडी हो गया, हमारे पास एआई यूज होने लगी, लैपटॉप, हमारे कंप्यूटर्स आ गए। तो हमने जब कंप्यूटर की डिवाइडेशन की, मतलब ये भी है कि हर, अ, अलग जगह पे अलग कंप्यूटर यूज होता है। ये तो नहीं है कि जो कंप्यूटर हम यूज कर रहे हैं वही बैंकिंग में यूज हो रहा हो, वही आपका रिसर्च सेंटर में यूज हो रहा हो। हर कहीं अलग अलग कंप्यूटर यूज हुए, जैसे कि पेट्रोल पंप की बात करें, ठीक है, बैरोमीटर की बात करें, थर्मामीटर की बात करें, इसके अलावा एटीएम की बात करें, एटीएम मशीन्स की बात करें, वेइंग मशीन्स की बात करें, हर जगह अलग अलग कंप्यूटर यूज होने लगा। तो हम उसी के बारे में पढ़ेंगे कि कौन सा कंप्यूटर कहाँ पे यूज हुआ था, कैसे इसकी क्लासिफिकेशन, कैसे इसको डिवाइड किया गया।
ठीक है जी, चलिए तो सबसे पहले सेशन को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देंगे आप लोग, इतना तो मैं आप पे ट्रस्ट कर सकती हूँ। तो चलिए सबसे पहला क्वेश्चन हमें क्या कहा गया है, सबसे पहला क्वेश्चन ये पूछा गया है कि computers basic architectures was developed by, जो कंप्यूटर का बेसिक आर्किटेक्चर है, जैसे कि बात करें इनपुट है, ये इनपुट हो गया, यहाँ पे सारा सीपीयू आ गया, सीपीयू के बाद इनपुट हमने एंटर की प्रोसेसिंग के लिए, प्रोसेसिंग होने के बाद हमें आउटपुट मिलती है। बट जो प्रोसेसिंग की बात करें, यहाँ पे जो भी यूनिट्स हैं, सीयू है, एएलयू है, मेमोरी यूनिट है, ये कंप्लीट जो आर्किटेक्चर कंप्यूटर का है ये किसके द्वारा बनाया गया था? जॉन वॉन न्यूमैन के द्वारा, चार्ल्स बेबेज के द्वारा, ब्लेस पास्कल के द्वारा या जॉर्डन मुरे के द्वारा। हाँ जी, तो देखिए जब भी आपको कंप्यूटर के आगे बात करेगा कि कंप्यूटर का आर्किटेक्चर किसने बनाया गया था, तो ये बनाया था किसने जी, ये बनाया था जॉन वॉन न्यूमैन में। ऑप्शन ए हमारे पास क्या आ गया, right answer. John von Neumann के द्वारा क्या किया गया था, ये कंप्यूटर का आर्किटेक्चर बनाया गया था। चलिए अब हम बात करते हैं क्लासिफिकेशन की, है ना। हमें हमें पता है कि कंप्यूटर का डिजाइन जो है बन गया, कंप्यूटर का स्ट्रक्चर ढांचा तैयार हो गया, बट अब क्या कहा है कि कंप्यूटर की क्लासिफिकेशन जो है वो किस किस टाइप से होती है। तो देखिए यहाँ से आपको बहुत बार क्वेश्चंस पूछते हैं कि सबसे पहला क्वेश्चन क्या आता है कि कंप्यूटर को ब्रॉडली हम कैसे कितने पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, कितने आगे फर्दर डिवाइडेशन, तो हम तीन तरीके से कंप्यूटर को डिवाइड करते हैं। सबसे पहला क्या होता है बेस्ड ऑन साइज, सेकंड हमारे पास होता है बेस्ड ऑन पर्पस, थर्ड हमारे पास होता है बेस्ड ऑन टाइप। याद रखिएगा ये चार तीनों के तीनों टाइप आपको अच्छे से पता होनी चाहिए कि कौन सा कंप्यूटर कहाँ पे यूज होता है, कौन सा किस तरीके से यूज होता है। ठीक है जी, इतनी बात क्लियर, यस और नो प्लीज रिप्लाई कर दीजिए। अगर यहाँ पे साइज की बात करें, कंप्यूटर के साइज की बात करें, तो अगर मान लीजिए आपको यहाँ पे क्वेश्चन आ गया, यहाँ पे क्वेश्चन आ गया कि कंप्यूटर का साइज जो है बेस्ड ऑन साइज की बात करें तो बेस्ड ऑन साइज के कंप्यूटर की डिवाइडेशन कितने टाइप की होती है। अगर मान लीजिए आपको एग्जामिनर ने कहा कि साइज के अकॉर्डिंग, साइज के अकॉर्डिंग कंप्यूटर के साइज के अकॉर्डिंग कंप्यूटर को हम कितने टाइप में डिवाइड करते हैं, तो बताइए आपका आंसर क्या होगा, तीन टाइप में, चार टाइप में, पांच टाइप में, छह टाइप में। हाँ जी, तीन टाइप में, चार टाइप में। देखिए सामने है, अगर साइज की बात होगी, जब कंप्यूटर को हम डिवाइड कर रहे हैं साइज के अकॉर्डिंग, तो कितने टाइप में डिवाइड होगा, चार टाइप में, जिसमें सबसे पहले क्या आएगा, माइक्रो, मिनी, मेन फ्रेम और सुपर कंप्यूटर। याद रखिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, यहां से आपको पेपर में डेफिनेटली क्वेश्चंस पूछते हैं। अगर साइज की बात करी जाए तो कंप्यूटर को कितने पार्ट्स में, कितने तरीके में डिवाइड कर दो? चार तरीके से। सबसे पहला सुपर, सुपर सबसे ऊपर, सबसे फास्ट, सबसे तेज। उसके बाद सेकंड नंबर पे मेन फ्रेम जो बैंकिंग रेलवे में यूज होते हैं। फिर उसके बाद थर्ड नंबर पे हमारे पास आता है मिनी कंप्यूटर जो हमारे कॉलेज की लैब वगैरह में यूज होता है छोटे अमाउंट में डेटा को स्टोर करने के लिए। और लास्ट में जो हमारे पास कंप्यूटर्स हैं वो कौन से हैं? माइक्रो कंप्यूटर, ठीक है जी। उसके बाद पर्पस की बात करें कि अगर आप अपने कंप्यूटर को यूज कर रहे हैं, आप किस पर्पस के लिए यूज कर रहे हैं, ठीक है। अगर मैंने बोला कि आपके पास कंप्यूटर है, राइट, आप अपने कंप्यूटर को किस पर्पस के लिए यूज कर रहे हैं, मतलब किसी कंप्यूटर को यूज करने का एम क्या है। तो देखिए अगर आपको बोला जाए कि बेस्ड ऑन पर्पस की बात करें कि पर्पस के अकॉर्डिंग हम हमारे कंप्यूटर को कितने टाइप में डिवाइड करते हैं जी, हम हमारे कंप्यूटर में को बात करें पर्पस के अकॉर्डिंग तो दो तरीके से डिवाइड करते हैं। पर्पस के अकॉर्डिंग पर्पस, पर्पस क्या होगा, एक जनरल पर्पस है लाइक नॉर्मल यूज के लिए, सामान्य कार्य के लिए। एक हमारा होगा स्पेशल पर्पस के लिए जो किसी स्पेशल काम के लिए हम यूज करते हैं, ठीक है जी। उसके बाद बेस्ड ऑन टाइप, जब बेस्ड ऑन वर्क की बात करें, जब बेस्ड ऑन ऑपरेशंस की बात करें, ठीक है जी। जब भी आपको बोलेंगे टाइप, यहाँ पे वर्क भी आ सकता है, यहाँ पे ऑपरेशन भी आ सकता है। वर्क एंड ऑपरेशन के अकॉर्डिंग हमारे पास जो कंप्यूटर तीन टाइप में डिवाइड होता है। कितने टाइप में? तीन टाइप में। सबसे पहला हमारे पास होता है एनालॉग कंप्यूटर। अब क्वेश्चन ये है कि मैम एनालॉग कंप्यूटर यूज कहाँ पे होता है, बताइए जल्दी से। मैं आपको बोल रही हूँ कृष्णा, सोनम, वंदना, भारती, रियल जाट, हाँ जी आपको पूछती हूँ अगर मैं कि एनालॉग कंप्यूटर जो है ये कहाँ पे यूज होता है, ये हम वर्क की बात कर रहे हैं, ऑपरेशन की बात कर रहे हैं। तो एनालॉग की बात करें जैसे कि आपका स्पीडोमीटर, बैरोमीटर, थर्मोमीटर, वहां पे आपके यूज होते हैं एनालॉग कंप्यूटर, मतलब वेव्स के फॉर्म में। चलिए अगर आपको बोला जाए कि एटीएम मशीन, वेइंग मशीन और आपका जो लैपटॉप है, आपके पास जो डेस्कटॉप है, वो कौन से कंप्यूटर में आता है, एनालॉग में, डिजिटल में कि हाइब्रिड में? तो आप कहेंगे जो हमारे पास कंप्यूटर्स हैं, जो हमारे लाइक एटीएम मशीन्स है, वेइंग मशीन है, ठीक है, वो आपके डिजिटल कंप्यूटर्स होते हैं, क्योंकि जो हमारे कंप्यूटर्स हैं ये किसके ऊपर ऑपरेट करते हैं, जीरो एंड वन के ऊपर ऑपरेट करते हैं, बाइनरी कोड के ऊपर, बाइनरी लैंग्वेज के ऊपर। बिकॉज हमारे कंप्यूटर जो है हमारी लैंग्वेज नहीं समझ पाते, ये जीरो वन को ही अंडरस्टैंड करते हैं, राइट। तो बात करें डिजिटल की, जो हमारे पास कंप्यूटर्स हैं, एटीएम है, वेइंग मशीन है, ये सारा कौन किस टाइप का है, ये हमारे पास डिजिटल कंप्यूटर्स हैं। उसके बाद अगर आपको बोला जाए कि भैया ये बताइए कि जो पेट्रोल पंप है, ठीक है, पेट्रोल पंप है, हॉस्पिटल्स हैं, हॉस्पिटल में ईसीजी की बात करें, ठीक है, वहां पे कौन से कंप्यूटर यूज होते हैं, तो आपका आंसर क्या होगा, वहां पे वर्क की बात करें, ऑपरेशंस की बात करें, वहां पे हाइब्रिड कंप्यूटर का यूज किया जाता है। अब इसका मतलब क्या है, आप लोगों ने ईसीजी देखी होगी, यस और नो। ईसीजी के बारे में अगर मैं बात करूं, ईसीजी की बात करें तो वहां पे वेव्स भी होते हैं, साथ में नंबर्स भी होते हैं। It means जो हमारे पास हाइब्रिड कंप्यूटर्स होते हैं ये एनालॉग का भी काम करते हैं एंड डिजिटल का भी काम करते हैं, मतलब कॉम्बिनेशन ऑफ बोथ। ठीक है जी, इतनी बात यहाँ पे क्लियर। चलिए बढ़ते हैं अब हमारे क्वेश्चंस की तरफ, साथ में आपको और भी चीजों में क्लैरिटी देती चली जाऊंगी। अब सेकंड क्वेश्चन हमें क्या कहता है, कहते हैं computer that are portable and convenient to use for user who travel are known as, मतलब ऐसे कौन से कंप्यूटर्स हैं जो पोर्टेबल होते हैं एंड कन्वीनियंट होते हैं कि जब आप ट्रेवल कर रहे होते हैं आप उस अपने जो भी कंप्यूटर्स को आप इजीली कैरी कर सकते हैं। तो क्या आंसर आएगा, super computer, micro computer, mini computer या मेन फ्रेम कंप्यूटर के लैपटॉप। अब सिंपल सी बात है, यहाँ पे कोई भी डिफिकल्ट नहीं था। अब अगर ट्रेवल की बात करें, मान लीजिए आपने कहीं ट्रेवल करना है, तो ट्रेवल करने के टाइम आप लैपटॉप्स को इजीली कैरी कर सकते हैं। यस, ये क्या, अब पोर्टेबल की बात करें, इसका मतलब ये क्या होता है, हैंड हेल्ड डिवाइसेस जिनको आप इजीली कैरी कर सकते हैं, कहीं भी साथ ले जा सकते हैं। बट क्वेश्चन ये है कि लैपटॉप्स को हम लाइक ट्रेवल्स में कैरी क्यों कर सकते हैं, क्योंकि ये पोर्टेबल है। बट क्वेश्चन ये है कि लैपटॉप्स कैसे ऑपरेट करते हैं। हाँ जी, लैपटॉप्स जो है कैसे चलते हैं, क्या आप में से कोई बच्चा मुझे बताएगा कि अभी हमने कहा कि लैपटॉप्स को हम इजीली, ये इजी है, लाइक इजी हम पोर्टेबल है, कन्वीनियंट है, जो हम ट्रेवल कर रहे हैं। कन्वीनियंट क्यों है, क्योंकि ये बैटरीज के ऊपर ऑपरेट करते हैं। ठीक है, अगर हम इसको चार्जिंग लगा, लगाया हुआ है, चार्जिंग फुल है, तो हम साथ में इजीली कहीं भी इसको यूज कर सकते हैं। सो इसीलिए लैपटॉप क्या है, ये एक हैंड हेल्ड डिवाइसेस है, इसीलिए ये कन्वीनियंट है, कहीं भी हम इसको साथ में ले जा सकते हैं। ठीक है, ऑप्शन डी हमारे पास राइट आंसर आ गया। साइज में छोटा है। बट अब एक और क्वेश्चन है यहाँ पे कि आपने कहा मैम लैपटॉप, बट लैपटॉप जो है अगर मैं साइज के अकॉर्डिंग बात करूं, बेस्ड ऑन साइज की बात करूं, तो लैपटॉप जो है ये हमारा किस टाइप में आता है?
लैपटॉप भी तो किसी टाइप में आते होंगे ना। सुपर कंप्यूटर सबसे बड़े होते हैं, सबसे फास्ट होते हैं। मेन फ्रेम कंप्यूटर बैंकिंग वगैरह में यूज होते हैं, रेलवे में, एयरलाइन में। कॉलेज की बात करूं, मिनी कंप्यूटर। अब लैपटॉप जो है ये साइज के अकॉर्डिंग अगर बात करें किसमें आते हैं, बिल्कुल ये आते हैं माइक्रो कंप्यूटर में। किसमें आते हैं? माइक्रो कंप्यूटर में आते हैं। These type of computers are the least powerful yet most widely used are called portable computers. मतलब जिनको हम इजीली इधर उधर कर सकते हैं, इजीली कैरी कर सकते हैं, वो हमारे होते हैं माइक्रो कंप्यूटर। सिंपली यहाँ पे आप याद रखिए, जितनी भी आपकी हैंड हेल्ड डिवाइसेस है, ठीक है, जितनी भी आपकी हैंड हेल्ड डिवाइसेस है वो सारी सारी किसमें आती हैं? माइक्रो कंप्यूटर में। Like laptop, tab, mobile phone, ये सारे कहाँ पे आते हैं? माइक्रो कंप्यूटर में आते हैं, ठीक है। इसके अलावा जो माइक्रो कंप्यूटर है ये क्या कंसिस्ट करते हैं? Three basic category of physical equipment like input system unit होगी, input output and memory unit, ये मेनली ये कंसिस्ट करते हैं माइक्रो कंप्यूटर। चलिए आगे बढ़ते हैं, लीजिए थर्ड क्वेश्चन को अटेम्प्ट करिए। Is a large and expensive computer capable performing scientific and business application. हाँ जी, अब यहाँ पे क्या कहा है? कहा है कि ऐसे कौन से कंप्यूटर्स हैं जो बड़े हैं, महँगे हैं एंड कैपेबल है किसके लिए? Capable to performing scientific and business application के लिए। अब देखिए कीवर्ड याद रखिए, जब भी आपको साइज की बात होगी, कंप्यूटर के साइज की बात होगी कि साइज क्या है, लार्ज है, कॉस्ट की बात होगी, महँगा है, हाँ वो भी करवाऊँगी आपको जीजीआई भी क्या होता है। गौतम सिंह मैंने आपको नंबर दिया था कि आपने उसको आप मैसेज नहीं किया था आपने, ठीक है। तो जब लार्ज की बात होगी, एक्सपेंसिव की बात होगी, साइंटिफिक की बात होगी, रिसर्च की बात होगी, बिजनेस एप्लीकेशंस की बात होगी, हमेशा आपका आंसर क्या आएगा? सुपर कंप्यूटर आपका आंसर आएगा, ठीक है। अब सुपर कंप्यूटर जो है क्या होते हैं? देखिए सुपर कंप्यूटर क्या होते हैं, ये सबसे फास्ट होते हैं, ठीक है। अब ऑब्वियस सी बात है, जो एक्सीलेंट होगा, जो बढ़िया होगा, वो फास्ट होगा, यस और नो? बिल्कुल, जो कॉस्टली होगा, महँगा होगा, वही फास्ट होगा। अब सिंपल सी बात है, अगर सुपर कंप्यूटर फास्ट है तो एक्सपेंसिव भी होंगे, महँगे भी होंगे, इस बात से आप एग्री हैं?
इस बात से आप एग्री हैं? जो चीज जितनी तेज है उतनी, जितनी बढ़िया है उतनी महँगी भी होती है, है ना जी। फिर उसके बाद अगर चीज बढ़िया है, महँगी है, स्पीड की बात करें, स्पीड भी क्या होगी, मैक्सिमम होगी, हाई स्पीड होगी, ठीक है, कंपेयर टू अदर, राइट। उसके बाद अगर मैं आपको बोलूं कि इनमें से अगर मैं बात करूँ कि एयरलाइन की टिकट सस्ती है कि रेलवे की टिकट सस्ती है, इन दोनों में टिकट महँगी कौन सी है, एयरलाइन की कि रेलवे की? अगर सिंपल आपसे पूछूँ मैं कि एयरलाइन की टिकट महँगी है कि रेलवे की टिकट महँगी है, तो आप कहेंगे मैम एयरलाइन की टिकट महँगी है, है ना। एयरलाइन की टिकट महँगी है तो it means जो चीज महँगी है, अब एयरलाइन की टिकट महँगी क्यों है? अब एयरलाइन की टिकट महँगी क्यों है? क्योंकि ये फास्ट होता है। जहाँ पे आपको रेलवे के थ्रू चार घंटे लगने, यहाँ पे आप एक घंटे पहुँच जाएँगे। अगर जो चीज जितनी फास्ट है उतनी महँगी भी तो है ना। अब महँगी है तो बड़ी भी होगी, सिंपल सी बात है। अब सुपर कंप्यूटर की बात करें, मोस्ट पावरफुल है, large in size, also large in memory compare to all other computers. तो एक कीवर्ड आप यहाँ पे और याद रखिए, एक कीवर्ड आप और याद रखिए। क्या कीवर्ड है? कीवर्ड ये है कि मान लीजिए आपको यहाँ पे क्वेश्चन आ गया, हाँ जी, अगर आपको क्वेश्चन आ गया कि ऐसा जो आपका सुपर कंप्यूटर है इसमें आप जो है एक सेकंड में कितनी इंस्ट्रक्शंस प्रोसेस करवा सकते हैं, तो आप ये कह सकते हैं कि सुपर कंप्यूटर वो कंप्यूटर्स होते हैं जो कि एक सेकंड में मिलियंस, लाइक एक सेकंड में बिलियंस ऑफ इंस्ट्रक्शंस जो है प्रोसेस कर सकते हैं। सो ये हमारे पास सुपर है, मतलब सबसे फास्ट कॉम्प्लेक्स प्रॉब्लम्स को सॉल्व करते हैं। इसके अलावा अगर मान लीजिए मैं कहूँ कि पूरे वर्ल्ड का, आप आंसर दीजिएगा, अगर मैं आपको कह रही हूँ कि पूरे वर्ल्ड का वेदर फोरकास्टिंग चेक करना है, वेदर का अंदाजा लगाना है, मौसम का अंदाजा लगाना है, तो वहाँ पे कौन से कंप्यूटर यूज होते होंगे? हाँ जी, क्या आंसर आएगा? वेरी गुड। अगर आपको मैं पूछूँ कि पूरे मौसम, लाइक पूरे वर्ल्ड की बात कर रही हूँ मैं, तो वर्ल्ड के लिए कौन सा होगा? सबसे ऊपर, सबसे सुपर, सबसे तेज सुपर कंप्यूटर, दैट्स इट। चलिए आगे बढ़ते हैं, इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करिए। क्वेश्चन क्या है कि analogue computers work on the supply of, है ना जी, जो आपके एनालॉग कंप्यूटर्स हैं, जो स्पीडोमीटर में यूज होता है, बैरोमीटर में यूज होता है, वहाँ पे जो कंप्यूटर वर्क्स ऑन सप्लाई, कौन सी सप्लाई पे वर्क करते हैं? Continuous electrical pulse, electrical pulse but not continuous, magnetic strength की फिजिकल स्ट्रेंथ। वेरी गुड, बहुत बढ़िया।
याद रखिए जो एनालॉग कंप्यूटर्स होते हैं ना, ये किसके ऊपर वर्क करते हैं? कंटिन्यूअस इलेक्ट्रॉनिक पल्स के ऊपर ये काम करते हैं। ठीक है जी, यस और नो। चलिए आगे बढ़ते हैं, थोड़ी स्पीड बढ़ाइए, बहुत सारे क्वेश्चंस हमें डिस्कस करने हैं, बहुत सारे लाइक इसके टॉपिक भी है, कॉन्सेप्ट भी हम साथ में ही क्लियर करेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं, इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करिए। Which operation is not performed by computer. अब आपका कंप्यूटर बन चुका है, लाइक सुपर कंप्यूटर भी है, मेन फ्रेम भी है, मिनी भी है, माइक्रो भी है, है ना। आप इंस्ट्रक्शंस को प्रोसेस करवा रहे हैं, इनपुट दे रहे हैं, आउटपुट आपको मिल रही है। अब क्वेश्चन में क्या कहा है कि आ, इसमें से कौन सा ऑपरेशन है जो कंप्यूटर द्वारा नहीं किया जाता। क्या आप इनपुट एंटर करते हैं? इनपुट हम देते हैं। अब इनपुट हमने एंटर की, एंटर होने के बाद प्रोसेसिंग होती है, यस, कंट्रोलिंग होती है। चलिए ये आप बताइए, क्या कंप्यूटर आपकी चीज को, जो भी आपका लाइक ऑपरेशन है, उसको अंडरस्टैंड करता है? अब कंट्रोल की बात करें, कहीं ना कहीं जो हमारे सीपीयू के अंदर सीयू यूनिट होती है, सीयू का मतलब क्या है कि जो कंट्रोल यूनिट होती है वो क्या करती है, सबको कंट्रोल भी करती है, सबसे कोऑर्डिनेट भी करती है। तो बताइए कंट्रोलिंग इसका आंसर होगा कि नहीं होगा? इस क्वेश्चन का कंट्रोलिंग आंसर नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? Because controlling जो है सीपीयू के अंदर एक यूनिट है, सीयू, उसके बाद एएलयू यूनिट आती है। तो ये इनपुट भी होता है, प्रोसेसिंग भी होती है, कंट्रोलिंग भी होती है। बट जो आपका कंप्यूटर है क्या वो अंडरस्टैंड करता है? नहीं, वो अंडरस्टैंड नहीं करता। ठीक है, वो क्या है, अंडरस्टैंड नहीं करता। क्या करता है, जैसे ही आप इनपुट प्रोवाइड करते हैं, जो आपका कंप्यूटर है, जैसे ही आप इनपुट प्रोवाइड करते हैं वैसे ही वो आपको आउटपुट प्रोवाइड कर देता है। जो आपका कंप्यूटर है, जो आपको इंफॉर्मेशन मिलती है, जो आपको आउटपुट मिलता है, वो टोटली किसके ऊपर डिपेंड करता है, बताइए जल्दी से बताइए। हाँ जी, प्लीज रिप्लाई करिए जल्दी से। हाँ जी, रिप्लाई करिए। अब जो, हाँ जी, रिप्लाई करिए जल्दी से, जल्दी से रिप्लाई करिए। अब जो आपकी कंप्यूटर की आउटपुट है, इंफॉर्मेशन है वो उसके ऊपर क्या डिपेंड करता है? हाँ, क्वेश्चन क्या है वो तो ठीक है, डिपेंड करता है कि जैसे आप इनपुट देंगे वैसे ही आपको आउटपुट प्रोवाइड कर देगा। ये नहीं है कि आप टू इंटू थ्री टाइप कर रहे हैं और आप ये उम्मीद कर रहे हैं कि आपको थ्री प्लस टू करके आंसर मिले। नहीं, जैसे आप इनपुट प्रोवाइड करेंगे वैसे आपको आउटपुट मिलेगी। सो देखिए, कंट्रोल तो कोऑर्डिनेट करता है, ठीक है, कोऑर्डिनेट करता है किसको क्या होगा, कौन लाइक इनपुट भेज रहा है, आउटपुट जा रही है, वो कंट्रोल हो गया, बट ये समझता नहीं है। जो आप इनपुट देंगे वैसे आपको ये आउटपुट दे देगा, ठीक है। सो ऑप्शन डी हमारे पास क्या आ गया, करेक्ट आंसर आ गया। हेलो जी, हेलो, आगे बढ़ते हैं। आगे क्वेश्चन क्या है, कहते हैं the computer that process both analogue and digital is called. मतलब ऐसे कंप्यूटर जो डिजिटली भी काम करते हैं और एनालॉग भी काम करते हैं, वैसे वाले कंप्यूटर्स को हम क्या कहते हैं? एनालॉग, डिजिटल, हाइब्रिड की मेन फ्रेम कंप्यूटर। एक बार सब बच्चे सेशन को शेयर कर दीजिए, क्लास को लाइक भी कर दीजिए। अगर आपको सेशन अच्छा लग रहा है, मजा आ रहा है, कॉन्सेप्ट में क्लैरिटी हो रही है, तो प्लीज एक बार सब बच्चे सेशन को लाइक भी कर देंगे और शेयर भी कर देंगे। अब देखिए यहाँ पे बोथ की बात की जा रही है, एनालॉग की भी एंड डिजिटल की भी, मतलब सिग्नल्स की बात भी की जा रही है, प्लस साथ में जीरो वन की बात भी की जा रही है। तो ये इसका मतलब क्या है कि एनालॉग प्लस डिजिटल क्या बन गया, हाइब्रिड बन गया, जो कंप्यूटर्स हमारे पेट्रोल पंप में, हॉस्पिटल्स में यूज होते हैं, ठीक है। तो आंसर हमारे पास क्या आ गया, ऑप्शन सी हमारे पास राइट आंसर आ गया जी। डन जी, चलिए आगे बढ़ते हैं। लीजिए इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करिए, बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, ठीक है। गौतम जी आप प्लीज एक बार मैसेज करिए, अगर आपका वो नंबर नहीं लग रहा तो आप इस नंबर पर मैसेज करिए नाइन सिक्स नाइन सेवन, ठीक है, nine six nine seven triple eight और ट्रिपल फोर के ऊपर आप मैसेज करिए व्हाट्सएप पे। अभी आपका जो, अ, जो भी प्रॉब्लम है, जो भी समस्या है, रिजॉल्व हो जाएगी, आप एक बार मैसेज करिए, ठीक है। और इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करिए। अब क्वेश्चन क्या है, कहते हैं मॉडर्न इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर, मतलब अब की बात हो रही है, मॉडर्न कंप्यूटर की बात की जा रही है कि modern computer is a machine that is mean for, क्या मतलब है, doing quickly mathematical calculations, input है, स्टोरेज है, मैनिपुलेशन है, आउटपुट है, जहां इलेक्ट्रॉनिक डेटा प्रोसेसिंग है, जब परफॉर्मिंग रिपीटेटिव टास्क एक्यूरेटली, मतलब आप जितनी मर्जी टास्क प्रोवाइड करें वो क्या करता है, एक्यूरेटली रिपीट करता है। बताइए क्या आंसर आएगा इस क्वेश्चन का, हरी अप रिप्लाई करेंगे सब बच्चे। सेवेंथ नंबर क्वेश्चन को हम डन कर रहे हैं। अब यहाँ पे मॉडर्न कंप्यूटर की बात हो रही है, अब देखिए, अगर आपको चारों में से एक आंसर फाइंड करना है, चारों में से एक आंसर फाइंड करना है, तो बताइए क्या आंसर आएगा। जो आपका आज का कंप्यूटर है, आप उसमें इनपुट देते हैं, वेरी गुड, आप उसमें ठीक है परफॉर्मिंग तो करता है, बट मेरी बात सुनिए, जो आपका आज का कंप्यूटर है, लाइक जो आपके पास कंप्यूटर है, आप इनपुट देते हैं, डेटा एंटर करते हैं, यस, मैनिपुलेट होता है, आप चेंज कर सकते हैं, यस, प्रोसेसिंग होती है, यस, आउटपुट मिलती है, यस, स्टोर होता है, यस। तो ऑप्शन भी हमारे पास राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन को ध्यान से समझना है हमें। यहाँ पे देखिए, ये तो वैसे तो हमारा कंप्यूटर इलेक्ट्रॉनिक डेटा प्रोसेस भी करता है, बिकॉज इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है, मैथमेटिकल फास्ट करता है, बट चारों ऑप्शन में से हमें एक आंसर फाइंड करना है। और यहाँ पे मॉडर्न इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर की बात की गई है, एक इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर मशीन है, दैट मीन्ट बाय, जिसका मतलब क्या है, इनपुट आप दे रहे हैं, इनपुट एंटर कर रहे हैं, डेटा स्टोर कर रहे हैं, चेंज कर रहे हैं और आपको आउटपुट भी मिल रही है। सो ऑप्शन बी आपके पास क्या आ गया, राइट आंसर आ गया। क्वेश्चन को समझना है, क्वेश्चन की डिमांड क्या है, समझ में आया, समझ में आया। आगे बढ़े, चलिए जी आगे बढ़ते हैं। मैम इतना बड़ा क्वेश्चन, इतना कॉम्प्लेक्स, इतना बड़ा क्वेश्चन, लीजिए करिए इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट जल्दी से। हाँ जी, इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करिए। क्या कहा गया है, the proper definition of a modern digital computer is. अब यहाँ पे क्वेश्चन को घुमा दिया गया, ये कहा है कि आप ये करिए, आप जो कंप्यूटर की प्रॉपर डेफिनेशन है किसकी, मॉडर्न डिजिटल कंप्यूटर की, जो आज का आपके पास कंप्यूटर है, जो अभी आप यूज कर रहे हैं, चाहे आपका टैब है, लैपटॉप है, डेस्कटॉप है, ठीक है, उसका आंसर क्या आएगा, कहते हैं कि इलेक्ट्रॉनिक ऑटोमेटेड मशीन है that can solve problem involving words और नंबर्स, जिसमें नंबर्स भी इन्वॉल्व हैं और वर्ड्स भी। चलिए लेट्स सी, आप लोग अटेम्प्ट करें जल्दी से। अब यहाँ पे कीवर्ड दे दिया मॉडर्न कंप्यूटर, साथ में डिजिटल की बात कर दी है। तो स्टार्टिंग में मैंने आपको तभी बताया कि डिजिटल हमारे कंप्यूटर्स कौन से होते हैं जो जीरो और वन को अंडरस्टैंड करते हैं। तो आपका आंसर आपके सामने आ चुका है। जीरो वन को हम और क्या कहते हैं, जीरो वन को हम बाइनरी कोड भी कहते हैं। तो बताइए आंसर क्या होगा। अब उसके बाद ऑप्शन बी क्या है, more specific and modified electronic pocket calculator है। नो, ये भी नहीं आएगा। वर्ड्स नंबर थोड़ी आता है। ये किस क्या है, प्रॉपर डेफिनेशन क्या होती है आपके डिजिटल कंप्यूटर की, A machine that works on binary code, जो बाइनरी कोड के ऊपर वर्क करता है। अब आप जो मर्जी टाइप करें, आप इंग्लिश टाइप करें, हिंदी टाइप करें, पंजाबी टाइप करें, तमिल टाइप करें, जो भी आपको लैंग्वेज आती है आप टाइप करें, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट हमारा जो कंप्यूटर है वो कौन सी लैंग्वेज को अंडरस्टैंड करता है, बताइए? क्या वो हमारी लैंग्वेज को समझता है? जल्दी से बताइए। अब हमारे पास बहुत सारे सी है, सी प्लस प्लस है, जावा है, डॉट नेट है, बहुत सारी लैंग्वेजेस हैं, बट वो हमारी लैंग्वेज को नहीं समझता। जो हमारा कंप्यूटर है वो सिर्फ जीरो वन को ही अंडरस्टैंड करता है। इसीलिए क्या है, इसीलिए क्या करते हैं कि हमारी हायर लेवल लैंग्वेज को मशीन कोड में कन्वर्ट करने के लिए अब आपके अलग-अलग लैंग्वेज ट्रांसलेटर का यूज किया जाता है। सो यहाँ पे क्या आ गया कि मॉडर्न डिजिटल कंप्यूटर का मतलब क्या है कि वो एक ऐसी मशीन है जो वर्क करती है कहाँ पे, बाइनरी कोड के ऊपर। ऑप्शन डी आपके पास क्या आ गया, बिल्कुल करेक्ट आंसर आ गया जी। क्वेश्चन को बड़े ही ध्यान से, बड़े ही इंटरेस्ट से समझना है। अब क्वेश्चन यहाँ पे ये है कि मैम जो आप, आप कह रहे हैं कि लैंग्वेज के ट्रांसलेटर हैं, कौन-कौन से, तीन हैं, असेंबलर, कंपाइलर एंड इंटरप्रेटर। अलग लैंग्वेज के लिए अलग यूज होता है, कुछ सी, कुछ आपके लाइक इंटरप्रेटिंग लैंग्वेज है, कुछ आपके, अ, कंपाइलर की है। असेंबलर के लिए सेकंड जनरेशन की असेंबली लैंग्वेज का यूज होता है। अब आगे मैं आपको बताती हूँ, ठीक है जी। चलिए आगे बढ़ते हैं, लीजिए करिए इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट, अच्छा क्वेश्चन है। आप कहते हैं ऑफलाइन डिवाइस का क्या है मैम, आप क्या, हम व्हाट्सएप मैसेज क्या वो ऑफलाइन हो गए, ऑनलाइन शो नहीं हो रहे, है ना जी। होता है ना कि हम व्हाट्सएप मैसेज कर रहे हैं, हम देखते हैं कि डबल टिक नहीं लगा, it means offline है। अब यहाँ पे हमें क्या पूछ लिया कि ऑफलाइन डिवाइस का मतलब क्या है, वो डिवाइस जो सीपीयू से कनेक्टेड नहीं है। सीपीयू मतलब क्या, मैं किस दिन पढ़ाती हूँ, मैं हर रोज पढ़ाती हूँ बच्चे, मैं हर रोज पढ़ाती हूँ, किस दिन नहीं, मंडे टू सैटरडे पढ़ाती हूँ। चलिए अब ऑफलाइन डिवाइस का मतलब क्या होता है, आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन पे प्रेस कर लीजिए, हर दिन आपकी चार बजे और सात बजे क्लास होती है। हाँ जी, अब ऑफलाइन का मतलब क्या है, अब यहाँ पे कंप्यूटर की बात की गई है। चलिए कहते हैं एक तो होगी जो डिवाइस सीपीयू से कनेक्टेड नहीं है, second a device which is connected to the CPU, a direct access storage device या आईओ डिवाइस। चलिए अब देखिए, मान लीजिए आपका सिस्टम, आपका कंप्यूटर आपका कंप्यूटर क्या है? ऑन है। अब आपका सिस्टम, बात को समझना, आपका सिस्टम ऑन कब होता है? जब क्या होता है बताइए। Krishna, Sonam, Y R seven, Gopal, Vinita, real Jat, please reply करिए। हम कहते हैं ना कि मैंने सिस्टम ऑन किया हुआ है, हम कहते हैं सिस्टम मेरा ऑन है। कब? जब ऑपरेटिंग सिस्टम कहाँ पे होता है? ऑपरेटिंग सिस्टम कहाँ पे होता है? मेन मेमोरी में लोड होता है। अब सीपीयू क्या है? Central processing unit. अब हम सो रहे हैं, हमारा दिमाग एक्टिव नहीं है, हम सो रहे हैं, बट अभी जग रहे हैं तो क्या है? जब हमारा दिमाग काम कर रहा है, मतलब ऑफलाइन सिस्टम, ऑफलाइन डिवाइस कब होती है? जब वो क्या हो, जब वो डिवाइस सीपीयू से कनेक्टेड नहीं होती। अब मान लीजिए सिस्टम मेरा ऑफ पड़ा है, ऑपरेटिंग सिस्टम काम नहीं कर रहा। हम सब जानते हैं कि हमारे सिस्टम को वर्क करने के लिए ऑपरेटिंग सिस्टम की रिक्वायरमेंट रहती है, बट जब आपने सिस्टम को ऑन ही नहीं किया, ठीक है, सिस्टम को ऑन ही नहीं किया, आपकी डिवाइस जो है सीपीयू से कनेक्टेड ही नहीं है, तो ऑब्वियस सी बात है वो डिवाइस ऑफलाइन है। अब मान लीजिए कि ये आपका, ये है पेन टैब, ठीक है, ये है पेन टैब। अब मैंने पेन टैब को, पेन टैब को अपने लैपटॉप से कनेक्ट ही नहीं किया हुआ, तो क्या ये डिवाइस जो मैं बता रही हूँ फिर से, अब मान लीजिए, एक मिनट रुकिए, अब ये पेन टैब है, ठीक है, मान लीजिए अब इस डिवाइस को मैंने जो है लैपटॉप के साथ कनेक्ट ही नहीं किया हुआ, तो बताइए ये बिना कनेक्ट किए ये डिवाइस चलेगी? चलिए एक और एग्जांपल ले लीजिए, माउस की बात करें, अब माउस को मैंने लैपटॉप से कनेक्ट नहीं किया हुआ, माउस को मैंने लैपटॉप से कनेक्ट नहीं किया हुआ, तो क्या माउस चलेगा? नहीं चलेगा। बट जब मैं उसको माउस को लैपटॉप से कनेक्ट कर दूँगी फिर तो माउस वर्क करेगा। अब जब मैंने माउस को लैपटॉप से कनेक्ट किया, उसका मतलब क्या है कि वो ऑनलाइन हो गया, एक्टिव हो गया, चलेगा, क्योंकि मैंने कनेक्ट कर दिया। बट ऑब्वियस ही बात है, अगर हम, हम हमारी डिवाइस को कनेक्ट ही नहीं करेंगे फिर वो ऑनलाइन कैसे काम करेगी? It means offline. एक और एग्जांपल देती हूँ, आप हम सब लोग व्हाट्सएप यूज करते हैं। अब ये मत करना हम व्हाट्सएप यूज ही नहीं करते, आप व्हाट्सएप यूज करते हैं, व्हाट्सएप पे आपने मैसेज सेंड किया, बट अगर नेक्स्ट पर्सन का जिसको आप, जिसने, जिसको आपने मैसेज सेंड किया था उनका नेट जो है मोबाइल फोन का इंटरनेट उन्होंने ऑफ किया हुआ है, तो क्या हमारा मैसेज उन तक पहुंचेगा? पहुँच जाएगा, बट उनको पता नहीं चलेगा, हमारे पास सिंगल टिक ही शो होगा। जब भी वो नेट को, इंटरनेट को ऑन करते हैं तो वहाँ पे ब्लू टिक आता है, ब्लू टिक आता है मतलब वो क्या हो गया, ऑनलाइन हो गया।
हम कहते हैं ना ये ऑनलाइन है, ये ऑफलाइन है। डन जी, क्लियर, समझ में आया कि ऑफलाइन डिवाइस का मतलब क्या है, वो डिवाइस जब सीपीयू से कनेक्टेड नहीं होती। चलिए जी आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। हाँ जी लीजिए इसको अटेम्प्ट करिए। अच्छा क्वेश्चन ये वाला भी है। क्या कहा है, a computer with CPU speed around 100 million instructions per second and with the word length around 64 bit known as. C option का समझा दीजिए। अब सी ऑप्शन में कहा था कि जब डायरेक्ट स्टोरेज की बात की गई थी ना, कि जब मेमोरी से डायरेक्टली वो इंफॉर्मेशन को फेच करता है गोपाल, ठीक है। चलिए इसको अटेम्प्ट करिए, क्या है इस क्वेश्चन का आंसर। अब यहाँ पे, अब यहाँ पे हंड्रेड्स मिलियंस की बात की तो यहाँ पे आपका सुपर कंप्यूटर आएगा। देखिए जब भी आपके बिलियंस की बात हो, ठीक है, हंड्रेड्स बिलियंस की, हंड्रेड्स मिलियंस की बात है तो बिलियन हो गया है ना जी, तो यहाँ पे आपका सुपर कंप्यूटर आएगा, ठीक है जी, सुपर कंप्यूटर आएगा। डन जी, इतनी बात क्लियर, समझ में आया। हंड्रेड्स बिलियंस में, हंड्रेड्स में क्या होता है, हंड्रेड्स मिलियंस, ठीक है, तो आपके पास क्या आ गया, आपके पास आ गया सुपर कंप्यूटर। जब आपके थाउजेंड्स की बात हो, हंड्रेड्स की बात हो, थाउजेंड्स की बात हो, तो मेन फ्रेम आ जाएगा। ओके ठीक है, जो बच्चे कह रहे हैं कि मैम यहाँ पे मेन फ्रेम आना चाहिए, बट क्या हमारे पास ऑप्शन में कहीं भी मेन फ्रेम है? चलिए हम आ, मैं मान लेती हूँ कि आपने कहा कि मेन फ्रेम आना चाहिए, बट कहीं भी आपको ऑप्शन में मेन फ्रेम दिखाई दे रहा है? नहीं। देखिए जब भी आपको मेन फ्रेम का क्वेश्चन आएगा ना, अब मेन फ्रेम का क्वेश्चन चेंज हो रहा है, जब भी आपको मेन फ्रेम की बात होगी ना, वहां पे थाउजेंड्स यूजर की बात होगी। किसकी बात होगी? थाउजेंड यूजर्स की बात होगी, मिलियंस की बात, बिलियंस की बात आपकी सुपर कंप्यूटर में होगी। अब हमें यहाँ पे कहीं भी मेन फ्रेम दिया ही नहीं है, तो हम कैसे आंसर लगाएं मेन फ्रेम? तो हमारे पास क्या हंड्रेड्स की बात की है, हंड्रेड्स, मिलियंस, थाउजेंड्स की बात नहीं की, तो ऑप्शन ए हमारे पास राइट आंसर आ गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को अटेम्प्ट करिए, नेक्स्ट क्वेश्चन को अटेम्प्ट करिए। अब कहते हैं which of the following is not one of the four major data processing function of computers. Data को गैदर करना, प्रोसेस करना, एनालाइज करना कि स्टोरिंग करना। ओके, यहाँ पे बहुत सारे बच्चे बोलेंगे कि मैम यहाँ पे आएगा गैदर करना, नहीं आएगा फंक्शन। यहाँ पे एक बात ध्यान दीजिए, नोट की बात की गई है। अब सुनना समझना, आप इंफॉर्मेशन को, आप इंफॉर्मेशन को क्या अपने लैपटॉप में स्टोर नहीं करते?
हाँ जी, क्या आप अपने सिस्टम, अपने लैपटॉप में इंफॉर्मेशन को स्टोर नहीं करते? जब आप इंफॉर्मेशन को स्टोर कर रहे हैं तो गैदर ही तो कर रहे हैं, इकट्ठा ही तो कर रहे हैं। तो ये तो है, प्रोसेसिंग होती है बिल्कुल, स्टोरिंग भी होती है, बट क्या आपका कंप्यूटर अपने आप से डेटा को, इंफॉर्मेशन को एनालाइज कर सकता है कि ये मैंने पहले रखनी है, ये बाद में, ये वहां पे, ये वहां पे? बताइए, है ना। सो यहाँ पे बोला क्या है कि which of the following not one of the four major data processing functions. अब प्रोसेसिंग की बात की गई है, जब वो फेच करेगा, कहीं से डेटा फेच करेगा तो वो गैदर ही तो करेगा। कहीं से फेच करना है, गैदर किया, फिर प्रोसेस, फिर एग्जीक्यूट, फिर डिकोड किया, फिर एग्जीक्यूट किया, फिर स्टोर किया। बट क्या वो कहीं भी एनालाइज करता है? नहीं करता। सो ऑप्शन सी हमारे पास क्या रहेगा? राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन को बड़े ही ध्यान से समझना है, क्वेश्चन की डिमांड को देखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब कहते हैं mini computer work faster than. अब जो आपके मिनी कंप्यूटर्स हैं, अब उस यहाँ पे बहुत सारे क्वेश्चंस हैं कि मैम मिनी कंप्यूटर कहाँ यूज, सॉरी कहाँ यूज होते हैं और किससे फास्ट है? Very good, very good, micro computer से फास्टर होते हैं। ठीक है, बहुत ही बढ़िया, वेरी गुड। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब ये है माइक्रो कंप्यूटर। अब यहाँ पे हमें बोला है ना कि मिनी कंप्यूटर किससे फास्ट है? माइक्रो से। बट माइक्रो कंप्यूटर्स क्या होते हैं? माइक्रो कंप्यूटर्स क्या होते हैं? ये जो है these type of computer are, ये तो हमारा हो ही चुका है, मैं आपको पहले भी बता दिया है कि जो हम लाइक यूज करते हैं माइक्रो कंप्यूटर्स। ठीक है, चलिए जी, मिनी कंप्यूटर्स क्या होते हैं? देखिए आपको मिनी कंप्यूटर्स की अगर मैं बताऊं, आप लोग स्कूल की कॉलेज की लैब में देखी होगी आपने कि कॉलेज की लैब में बहुत सारे कंप्यूटर्स लगे होते हैं, यस और नो? कॉलेज की लैब की बात करें तो इस टाइप से बहुत सारे कंप्यूटर्स लगे होते हैं और आपने देखा होगा उसी रूम में क्या होता है कि एक साइड के ऊपर एक कॉर्नर में एक अलग कैबिन बनाया होता है जहां पे मेन कंप्यूटर होता है, तो वो हमारा क्या होता है? सर्वर होता है। तो उसको हम क्या कहते हैं? उसको हम कहते हैं मिनी कंप्यूटर्स। ठीक है, कैबिन वाला, यस एग्जैक्टली। चलिए आगे बढ़ते हैं, करिए। आप कहते हैं मदरबोर्ड को हम और किस नाम से जानते हैं? मदरबोर्ड को और किस नाम से जानते हैं? Electronic board, Simulating board, printed circuit board PCB या कंबाइंड डिवाइस बोर्ड। अब ये बात याद रखिए, ये बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है पीसीबी के बारे में कि पीसीबी की फुल फॉर्म क्या है और मदरबोर्ड को हम और किस नाम से जानते हैं, मदरबोर्ड को पीसीबी के बारे में जा, जानते हैं। ठीक है, प्रिंटेड सर्किट बोर्ड, इसको लाइक मेन सिस्टम बोर्ड भी कहा जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, करिए इस क्वेश्चन को attempt. The main type of translator, आपके जो हाई लेवल लैंग्वेज को या किसी भी लैंग्वेज को लो लेवल को हाई लेवल को मशीन लेवल लैंग्वेज में कन्वर्ट करने के लिए कौन कौन से लैंग्वेज ट्रांसलेटर का यूज होता है? असेंबलर का, कंपाइलर का, कन्वर्टर का। असेंबलर का, कंपाइलर का, इंटरप्रेटर का। तो क्या आंसर आएगा? देखिए हमारे पास तीन जो है क्या है, लैंग्वेज ट्रांसलेटर है। ठीक है यशराज, मैं बीच में थ्योरी भी तो करवा रही हूँ। ठीक है यशराज, क्वेश्चंस के साथ में थ्योरी भी पढ़ाऊंगी आपको, आपको कॉन्सेप्ट में क्लैरिटी होगी। सो, हमारे पास तीन जो है क्या होते हैं लैंग्वेज ट्रांसलेटर। एक है आपके पास असेंबलर। अब देखिए सबसे पहले असेंबलर की बात करें, असेंबलर का यूज कहाँ पे होता है? ये सेकंड जनरेशन की। अब आपको पता होगा, कल मैंने आपको बताया कि कौन सी जनरेशन में कौन सी लैंग्वेज यूज करते हैं, यस और नो। कल आपको बताया फर्स्ट क्लास में स्पीड क्या है, इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट क्या है, कौन सी लैंग्वेज कहाँ पे यूज होती है। तो हम सब जानते हैं सेकंड जनरेशन में असेंबली लैंग्वेज का यूज करते हैं, जहां पे निमोनिक्स, यहाँ पे कोड यूज किए गए थे। अब सिंपल सी बात है कि भैया हमारे कंप्यूटर को ये कोड वर्ड समझ में नहीं आते, उसको जीरो वन ही समझ में आता है। इस बात से आप एग्री है, यस और नो? आपको बताया मैंने कि सेकेंड जनरेशन की जो असेंबली लैंग्वेज है, अब निमोनिक्स बनाए, कोड बनाए, कंप्यूटर में डिफिकल्ट हो गया, यस और नो। फिर क्या हुआ कि वहां पे जो आपके निमोनिक्स थे, जो कोड थे, नायरा, ममता, ठीक है जी, जो कोड थे उनको कन्वर्ट करने के लिए असेंबलर का यूज किया गया। उसके बाद कंपाइलर की बात करें, कंपाइलर का यूज हम करते हैं हाई लेवल लैंग्वेज को कोड में, मशीन कोड में, ऑब्जेक्ट कोड में कन्वर्ट करने के लिए। बट क्वेश्चन ये है, हाँ इंटरप्रेटर भी सेम हाई लेवल लैंग्वेज को यूज होता है, बट क्वेश्चन ये है कि मैम अगर इंटरप्रेटर एंड कंपाइलर दोनों का यूज हाई लेवल के लिए करते हैं, फिर दो ट्रांसलेटर क्यों यूज किए गए अलग अलग? देखिए इन दोनों में डिफरेंस क्या है, जो कंपाइलर होता है ना, कंपाइलर क्या करता है कि मान लीजिए आपने पांच लाइंस का एक प्रोग्राम लिखा, आपने पांच लाइंस का एक प्रोग्राम लिखा, तो कंपाइलर क्या करेगा, ये सारे को एक ही बार स्कैन करके एक ही बार कन्वर्ट कर देगा। Getting my point?
समझ में आया कि ये क्या करता है कि पाँच लाइंस के प्रोग्राम को एक ही बार देख, एक ही बार स्कैन करके एक ही बार वन गो में कन्वर्ट कर देता है। बट वहीं पे अगर हम इंटरप्रेटर की बात करें, इंटरप्रेटर क्या करता है कि सेम अगर पाँच लाइन का प्रोग्राम है, ये लाइन बाय लाइन क्या करता है, लाइन बाय लाइन कन्वर्ट करता है, वन गो में कन्वर्ट नहीं करता। इसीलिए कुछ ऐसी लैंग्वेज है जहाँ पे कंपाइलर यूज होता है, कुछ ऐसी लैंग्वेज है यहाँ पे इंटरप्रेटर का यूज किया जाता है। ठीक है जी, आगे बढ़ते हैं। चलिए आपको पता है translates how low level language mnemonics into machine code, machine language. हाँ जी, करिए इसको अटेम्प्ट कि आप अब यहाँ पे लो लेवल की बात की गई है। अब लो लेवल की जो लैंग्वेजेस है वो कौन सी है, असेंबली। तो असेंबली के लिए कौन कौन सा यूज होता है, तो असेंबली के लिए कौन सा असेंबलर का यूज किया जाता है। इजी क्वेश्चन, यस और नो। चलिए आगे बढ़ते हैं, करिए इस क्वेश्चन को attempt. Which type of the computer, which type of computer can handle analog as well as digital. अब ये कंप्यूटर जितना मर्जी क्वेश्चन को जैसे मर्जी घुमा लीजिए, सेम इजी क्वेश्चन है। वो कंप्यूटर जो एनालॉग भी और डिजिटल भी, आंसर आपका हाइब्रिड आ गया। आंसर आपका क्या आ गया, हाइब्रिड आ गया जी। चलिए आगे बढ़ते हैं, लीजिए इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करिए जल्दी से, इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करिए। A can be, can be defined as small little inexpensive. अब यहाँ पे क्या बात की गई है, इनएक्सपेंसिव की बात की गई है, सस्ते कंप्यूटर की बात की गई है जिसको डिजाइन किया गया है किसके लिए, इंडिविजुअल यूजर के लिए। अब आपके पास कौन सा कंप्यूटर है, वर्क स्टेशन है, पर्सनल है, मिनी कंप्यूटर की मेन फ्रेम। अब मैं ये तो मेरा पर्सनल कंप्यूटर है, अब आप क्या है, इंडिविजुअल है, ठीक है। तो इंडिविजुअल के लिए हमारे पास होता है पर्सनल कंप्यूटर। चलिए आगे बढ़ते हैं, लीजिए इसको अटेम्प्ट करिए। Computer can be broadly classified into, computer को हम ब्रॉडली कितने टाइप्स में क्लासिफाई कर सकते हैं, तीन टाइप में, चार टाइप में, फाइव टाइप में कि सिक्स टाइप में। अब यहाँ पे रियल जाट, जल्दी से ध्यान से क्वेश्चंस को समझिए कि क्वेश्चन की क्या बात की गई है। क्या यहाँ पे कहीं भी साइज की बात की गई है, क्या यहाँ पे कहीं भी वर्क की बात की गई है, क्या यहाँ पे कहीं भी पर्पस की बात की गई है? नो। अब ना तो यहाँ पे साइज की, ना पर्पस की, ना वर्क की बात की गई है। तो नॉर्मल अगर हम बात करें कंप्यूटर को हम कितने पार्ट्स में कैसे क्लासिफाइड करते हैं, साइज के अकॉर्डिंग, वर्क के अकॉर्डिंग, पर्पस के अकॉर्डिंग, तीन टाइप हमारे पास क्या आ गया, राइट आंसर आएगा। अब स्टार्टिंग में मैंने आपको बताया था, ठीक है, यशराज, विनीता, आप स्टार्टिंग में शायद लेट क्लास आपने ज्वाइन किया है, ठीक है, आपने स्टार्टिंग में शायद लेट ज्वाइन किया है, तब आप देखिए कि computer can be broadly classified, मतलब कैसे वर्गीकरण करते हैं। एक हम साइज के according super, main, mini, micro, एक वर्क के अकॉर्डिंग किस पर्पस के लिए आप यूज कर, वर्क मतलब जब वर्क आएगा, जब ऑपरेशन आएगा, तब आपके पास क्या है, एनालॉग, डिजिटल, हाइब्रिड। जब पर्पस की बात होगी तो दो टाइप्स होंगे, कौन कौन सा पर्पस, जनरल पर्पस और स्पेशल पर्पस। ठीक है जी, चलिए आगे बढ़ते हैं। लीजिए again same question, but they, they can operate on batteries and hence are very popular with travelers. हाँ जी, इसको अटेम्प्ट करिए। अब सेम ऐसा ही क्वेश्चन हम पहले भी कर चुके हैं, फिर से वही क्वेश्चन क्या आएगा, यहाँ पे हमारे पास लैपटॉप्स आ गया। चलिए आगे बढ़ते हैं। लीजिए अब क्वेश्चन क्या है कि mainframe computers are use in which these sector, इनमें से किस सेक्टर में मेन फ्रेम कंप्यूटर का यूज किया जाता है, बैंकिंग में, गवर्नमेंट में, रेलवेज में, कि ऑल ऑफ द अबव या ऑल ऑफ दीज। अब मेन फ्रेम कंप्यूटर्स क्या होते हैं, जिन, जि-, जहाँ पे हम बहुत बड़ा डेटा स्टोर कर सकते हैं फॉर बैकअप के लिए। अब बैंकिंग में यूज करते हैं, यस। अब रेलवे में यूज करते हैं, यस। तो ऑब्वियस सी बात है गवर्नमेंट में भी हो जाएगा, ऑल ऑफ दीज। चलिए आगे बढ़ते हैं, ऑप्शन डी हमारे पास राइट आंसर आएगा। ठीक है, ऑप्शन डी। चलिए जी, लीजिए इसको अटेम्प्ट करिए। Easy question again, which of these following is not a type of computer on the basis of operation. अब ऑपरेशंस की बात करें, अब ऑपरेशन का मतलब क्या है? मैंने आपको बोला ना कि आपको ऑपरेशन भी पूछ सकता है, आपको यहाँ पे वर्क के बारे में पूछ सकता है, तो सेम मतलब है कि एनालॉग, डिजिटल, हाइब्रिड। तो हमारे पास रिमोट जो है ये कोई भी टाइप नहीं है। वेरी गुड, बहुत बढ़िया। आगे बढ़ते हैं, लीजिए इसको अटेम्प्ट करिए। Which of these statement are true about a supercomputer? Supercomputer के बारे में इनमें से कौन सी स्टेटमेंट जो है वो ट्रू है? It used for scientific research, it has high computation speed, it is very expensive और ऑल ऑफ द अबव। अब सुपर कंप्यूटर है, सबसे ऊपर है, सबसे महँगा है, एक्सपेंसिव है, हाई है, तो option all of the above, all of these. चलिए आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे फिर ऑप्शन सी है, यहाँ अगेन ऑप्शन डी आएगा। ठीक है, चलिए जी इसको अटेम्प्ट करिए। अब इसको बड़े ध्यान से अटेम्प्ट करना इस क्वेश्चन को, अगेन वो मत करना कि यहाँ पे तीन चार मत लगा देना, ध्यान से क्वेश्चंस की डिमांड देख के क्वेश्चन में क्या पूछा गया है फिर आप क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करिएगा। क्या पूछा है कि अगर साइज की बात करें, साइज के अकॉर्डिंग हमारे पास कितने टाइप के कंप्यूटर्स होते हैं? सेवन टाइप के, फोर टाइप के, थ्री टाइप के कि सिक्स टाइप के? तो इजी क्वेश्चन है। अब यहाँ पे साइज की बात की गई है, सुपर, मेन फ्रेम, मिनी और माइक्रो, ऑप्शन बी। क्वेश्चंस अब इजीली सॉल्व हो रहे हैं ना, अब क्वेश्चन कितने इजीली आप सॉल्व कर पा रहे हैं, है ना जी। चलिए वेरी गुड, लीजिए इसको अटेम्प्ट करिए। अब कहते हैं on the basis of data handling capabilities which of these are valid type. अब यहाँ पे वर्क की बात की है, ऑपरेशंस की बात की गई है, डेटा हैंडल करने की बात की गई है, तो क्या आंसर आएगा? आप एनालॉग में भी वही काम करते हैं, हाइब्रिड में भी, डिजिटल में भी। अब क्वेश्चन को बताइए, क्या यहाँ पे सिर्फ डिजिटल आएगा? क्या एनालॉग में अब वर्क की बात करें, ऑपरेशंस की बात करें, तो बताइए क्या आंसर है? हाँ जी, तो ऑप्शन डी हमारे पास राइट आंसर होगा, ऑल आएगा। चलिए अब देखिए एनालॉग की बात करें, ये होते हैं स्पीडोमीटर में यूज, और यूज होते हैं बैरोमीटर में, थर्मोमीटर में, और ये आपके यूज होते हैं कौन से एनालॉग कंप्यूटर्स? टेलीविजन में, ऑटो पायलट में, टेलीफोन्स की लाइंस में, स्पीडोमीटर में, ऑसिलोस्कोप में, एस्ट्रोलेबल में, इन सब में क्या यूज होते हैं आपके एनालॉग कंप्यूटर यूज होते हैं। ठीक है, इतनी बात समझ में आई? समझ में आई? स्पीडोमीटर, ठीक है, television, auto pilot, telephone lines, barometers, earthquake check करने के लिए, वाटर का प्रेशर चेक करने के लिए। यहाँ पे सबसे हम कहते हैं ना, हमें अर्थक्वेक आया, अर्थक्वेक अर्थक्वेक को कैसे मेजर करते हैं? हाँ, कैट का फीवर देख लो। हाँ जी, जल्द से बताइए। अब अर्थक्वेक आता है, अर्थक्वेक आता है, फिर लाइक जैसे कि कहते हैं ना कि बाढ़ आ गई, फ्लड आ गया, तो वो भी पानी कैसे मेजर करते हैं? वाटर का प्रेशर, सिस्मोग्राफ हो गया ना, सिस्मोग्राफ है तो सारा आपको वो को क्या है आपके एनालॉग कंप्यूटर्स। चलिए आगे बढ़ते हैं, डिजिटल कंप्यूटर्स लीजिए, कैश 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 उठाइए जल्दी से कैश। उसके बाद फिर लीजिए बेचारी, हमें तो वेट कम करना है, वेट कम करना है, देखिए बेचारी का वेट बढ़ गया बर्गर पिज्जा मोमोज खा खा के, है ना जी। एटीएम, वेइंग मशीन, ये बच्चे बेचारे का वेट बढ़ गया है, है ना जी। उसके अलावा और देखो किसी ने लैपटॉप को नहला दिया, लैपटॉप को वैसे गर्मी लग रही थी तो नहला दिया, है ना जी। तो ये क्या हो गया आपके सारे के सारे ATM, weighing machine, laptops digital में आ जाएँगे। किसमें? डिजिटल्स में। डन जी, याद रह जाएगा, याद रहेगा, याद रहेगा। लैपटॉप की गर्मी, लैपटॉप को नहला दिया, हाँ।
गोपी बहू एग्जैक्टली <laughs> सही है। ठीक है, आगे बढ़े, चलिए लीजिए। हाइब्रिड कंप्यूटर हॉस्पिटल में की बात करें, ईसीजी वगैरह की बात करें, ठीक है, डायलिसिस वगैरह की बात करें, वहाँ पे हाइब्रिड कंप्यूटर यूज होते हैं। डन। चलिए जी आगे बढ़िए। सेस्मोग्राफ, सेस्मोग्राफ जो है ये किसकी एग्जांपल है? हाँ जी, सेस्मोग्राफ जो है किसकी एग्जांपल है? एनालॉग की। यस, एनालॉग की एग्जांपल है। ठीक है, चलिए आगे बढ़िए। वेरी गुड, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छे से आप क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कर रहे हैं। लीजिए आगे बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Which type of computer used in automatic aircraft landing? अब एयरक्राफ्ट की बात की गई है, अब यहाँ पे आ गया हमारा पर्पस के अकॉर्डिंग। कहाँ पे आ गया? पर्पस के अकॉर्डिंग। तो अब एयरक्राफ्ट लैंडिंग की बात करें तो क्या वो लोग लाइक हम बात, thank you so much Vinita, आप पढ़ते भी एफर्ट से हैं। ठीक है, अब मेरे को बताइए एयरक्राफ्ट की बात हुई है तो ये एक सामान्य कार्य है कि आपका एक स्पेशल कार्य है? अब मैं आपको कह रही हूँ चलिए ऐसा करिए, आप एक डॉक्यूमेंट टाइप कर दीजिए, आप ऐसा करिए एक फाइल बना दीजिए, आप ऐसा करिए एक डेटाबेस बना दीजिए, वो तो सामान्य कार्य है, आप कर लेंगे, मैं भी कर दूँ, कोई भी कर लेगा। बट अगर मैं आपको बोलूं कि ये जो है कंप्यूटर जो यूज हो रहा है ऑटोमेटिक एयरक्राफ्ट लैंडिंग में, तो वो कौन सा होगा? स्पेशल पर्पस होगा। तो यहाँ पे क्या है हमारे पास, अगर पर्पस की बात करें, बेस्ड ऑन पर्पस की बात करें, दो पर्पस होते हैं, एक होता है जनरल पर्पस, एक होता है स्पेशल पर्पस। अगर जनरल पर्पस की बात करें, इसमें क्या होता है कि हम वैरायटी ऑफ प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर सकते हैं इंस्ट्रक्शंस को चेंज करके। ठीक है, जो जर्नल, जो कंप्यूटर्स होते हैं जनरल पर्पस में, ये वो कंप्यूटर्स होते हैं विच आर यूज्ड, जिसका यूज हम करते हैं वैरायटी ऑफ प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए just by changing the program और इंस्ट्रक्शंस। लाइक मैंने स्मॉल डेटाबेस बना दिया एक्सेल में, कैलकुलेशंस कर ली। अगर स्पेशल पर्पस की बात करें, यहाँ पे हम लाइक uh, कोई भी इंस्ट्रक्शंस, कोई भी प्रोग्राम को चेंज करके वैरायटी ऑफ प्रॉब्लम को सॉल्व नहीं कर सकते। स्पेशल पर्पस में एक डेडिकेटेड प्रॉब्लम को टारगेट किया जाता है। अगर मैं कह रही हूं कि इसका यूज हम इसके लिए कर रहे हैं तो बस उसी के लिए उसका यूज हो रहा है। ठीक है, मतलब special purpose computer, those computers which are used to solve a single and dedicated type of problem. एक प्रॉब्लम को लाइक मल्टीमीडिया हो गया, ऑटोमेटिक एयरक्राफ्ट लैंडिंग, तो ये आपका स्पेशल पर्पस हो जाएगा। ठीक है जी, लीजिए इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर जल्दी से।
Which which type of computers are used in hospital like ECG and dialysis वगैरह में। हाँ जी, तो ईसीजी की बात करें, डायलिसिस की बात करें, कौन से कंप्यूटर यूज होते हैं? अभी मैंने आपको बताया, इन सब में आपके हाइब्रिड कंप्यूटर्स यूज होते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, लीजिए पीडीए। अब पीडीए की फुल फॉर्म, पीडीए को क्या कहते हैं? पीडीए। अब अगर मैं आपको बोलूं कि डॉक्टर्स के पास एक हैंड हेल्ड डिवाइस होती है, आप रेलवे में ट्रेवल कर, नहीं नहीं नहीं, आप रेलवे में ट्रेवल करते हैं तो रेलवे जो ऑफिसर आते हैं लाइक आपके टिकट चेक करने के लिए, उनके पास भी एक डिवाइस होती है, ठीक है। उसको पीडीए का मतलब क्या है? पर्सनल डिजिटल असिस्टेंट, ठीक है। पीडीए की फुल फॉर्म क्या होती है? Personal digital assistant. तो अब ये, हाँ जी, समझ में आया कि पीडीए की फुल फॉर्म क्या होती है? पर्सनल डिजिटल असिस्टेंट। जो आपके डॉक्टर्स के पास रेलवेज में जो टिकट चेक करने आते हैं उनके पास, तो और इसके अलावा इलेक्ट्रिसिटी बिल वालों के पास भी होता है, तो ये आपकी हैंड हेल्ड डिवाइस होती है, ठीक है, हैंड हेल्ड डिवाइस होती है। चलिए second last question, which computer works on data in zero and one. अब इजी क्वेश्चन है, सेकंड लास्ट क्वेश्चन है, जीरो और वन की बात हो रही है तो आपको पता होना चाहिए कि जीरो वन के ऊपर कौन से कंप्यूटर्स ऑपरेट करते हैं, ठीक है। अब कंप्यूटर बट विच टाइप, कौन से? Digital computers, physical computers, hybrid computer, जहां सिर्फ कंप्यूटर। तो हमारे पास ये होते हैं कौन से? डिजिटल कंप्यूटर्स होते हैं जो जीरो वन के ऊपर वर्क करते हैं। किसके ऊपर? जीरो वन के ऊपर वर्क करने वाले हमारे पास डिजिटल कंप्यूटर्स होते हैं। और आज का लास्ट क्वेश्चन है कि as analogue and analogue computers operate on which type of data. जो आपके एनालॉग कंप्यूटर्स है ये किस टाइप के डेटा पे ऑपरेट करेंगे? टेक्स्ट फाइल के ऊपर, एनालॉग डेटा के ऊपर, डिजिटल के ऊपर, कि नन ऑफ these. तो सिंपल सी बात है, जो एनालॉग कंप्यूटर ही एनालॉग है तो वो किसके ऊपर, किसके ऊपर ऑपरेट करेगा? तो डेटा भी तो उसको एनालॉग वाला ही चाहिए होगा ना। सो ऑप्शन बी हमारे पास राइट आंसर है। अगर बीमारी एक है, बुखार है, तो मेडिसिन भी तो बुखार की लेनी पड़ेगी ना, कि आप हेडेक की मेडिसिन ले लेंगे, है ना जी। अगर मेरे को है ही बुखार तो वही दवाई चाहिए, ना कि हम कोल्ड की दवाई ले लेंगे। सो, अगर हमारे कंप्यूटर जो है एनालॉग के ऊपर ऑपरेट करता है तो डेटा भी तो उसको वैसा ही चाहिए ना, ठीक है। तो ये थी आपकी आज की क्लास, आई होप आपको समझ में आया होगा। कल हम हमारे सेकंड चैप्टर को स्टार्ट करेंगे। चैप्टर का नाम क्या है?
आपको कल मैं शुरू करवाऊँगी, एक हमारा होता है कंप्यूटर का आर्किटेक्चर, ठीक है, कंप्यूटर का आर्किटेक्चर, जिसमें स्टार्ट हम करेंगे इनपुट डिवाइसेस से। जितने भी आपके इनपुट डिवाइसेस हैं, कैसे लर्न करना है, कैसे याद करना है, तो कल हम मिलते हैं शाम को चार बजे विद इनपुट डिवाइसेस के साथ। और शाम को सात बजे नई चैप्टर स्टार्ट कर रही हूं मैं, डिस्टेंस एंड डायरेक्शंस वाला रीजनिंग का। सब बच्चों ने शाम को सात बजे भी क्लास को ज्वाइन करना है, ठीक है जी। चलिए guys, thank you so much. की पॉजिटिविटी, हँसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। God bless you, bye bye and take care. मिलते हैं शाम को सात बजे रीजनिंग की क्लास में।